बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। इस समय जिस ग्रह के नाम से सबसे ज्यादा भय पैदा होता है या लोग डरते हैं या बाकी लोग डराते हैं, उसका नाम है शनि। अब शनि से चूंकि डर पैदा होता है, भय पैदा होता है, इसलिए शनिदेव की पूजा भी जगह-जगह पर की जा रही है, बड़े व्यापक रूप में की जा रही है। और छोटी भी समस्या हो, लोग कहते हैं शनि बिगड़ा हुआ है, शनि की पूजा करो। नतीजा ये है कि शनिदेव की पूजा हर गली चौराहे पे, हर नुक्कड़ में होनी शुरू हो गई है। उसमें कोई हर्ज भी नहीं है, लेकिन आपको ये जानना होगा कि शनिदेव की पूजा करने के नियम क्या हैं, क्योंकि बिना सिस्टम के, बिना नियम के अगर ग्रह की पूजा करेंगे तो आपको उसके परिणाम नहीं मिलेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि शनिदेव कौन हैं और आम जीवन में इनकी क्या भूमिका है। देखिए, अगर हम नौ ग्रहों की बात करें तो शनि के पास दो रोल हैं। पहला रोल है, शनि को सेवक कहा जाता है, ग्रहों का सेवक है। सूर्य राजा है, चंद्रमा रानी है, तो शनि जो हैं वो नव ग्रहों में सेवक भी हैं और उनको न्यायकर्ता भी माना जाता है। हर व्यक्ति के द्वारा किए गए कर्म और उसके फल के पीछे जो ग्रह होता है उसे कहते हैं शनि। आप कोई भी काम करने के लिए चलेंगे, वो काम आप कर सकते हैं शनि की सुविधा की वजह से, और काम अगर बुरा करेंगे उसका फल भुगतना पड़ेगा तो वो भी भुगतना पड़ेगा शनि की वजह से। किसी व्यक्ति की आजीविका क्या होगी, उसका करियर क्या होगा, उसके जीवन के रोग क्या होंगे, उसके जीवन में संघर्ष कितना होगा, ये बात शनि ही बताता है। शनि को प्रसन्न करके व्यक्ति जीवन के कष्टों को कम कर सकता है। देखिए, टालने की जो क्षमता है, आपके जीवन के कष्ट को मिटाने की जो क्षमता है, वो सिर्फ ईश्वर के पास है। भावी मेट सके त्रिपुरारी, ग्रहों की पूजा करने से आप कष्टों को, पीड़ाओं को कम कर सकते हैं, मिटा नहीं सकते हैं। शनि की पूजा करने से, शनि के संपर्क में रहने से करियर और धन के मामलों में सफलता भी मिलती है। लेकिन आपको समझना होगा कि शनिदेव की पूजा अगर सोच समझकर और सावधानी के साथ किया जाए तो शनिदेव की पूजा तुरंत फलदायी होती है, तुरंत फायदेमंद बनी रहती है। अब नॉर्मली क्या होता है, हम शनि के मंदिर में जाते हैं, शनि की मूर्ति पे तेल डालते हैं, एक दीपक जलाते हैं, परिक्रमा करते हैं, घर चले आते हैं।
क्या सावधानियां हैं शनिदेव की पूजा की, उसके नियम क्या हैं, उसका सिस्टम क्या है? देखिए, शनिदेव की पूजा शनि की मूर्ति के सामने मत करिए। शास्त्र कहता है कि शनि की दृष्टि जिस चीज पर पड़ती है उसका नाश हो जाता है। तो शनिदेव की जो मूर्ति है, हम ऐसा मानते हैं ना कि वो शनि हैं, वो जीवंत हैं, उनके अंदर प्राण है, ये तो हम मानते हैं। तो जब हम ये मान रहे हैं कि उस मूर्ति के अंदर प्राण है तो उसकी दृष्टि भी आपको नुकसान पहुंचाएगी। इसलिए शनि की पूजा शनि की मूर्ति के सामने मत करिए, शनि के उसी मंदिर में शनि की पूजा करिए जहां वो शिला के रूप में विद्यमान हो। शिला मतलब पत्थर। जैसे आप शनि सिंगणापुर में देखेंगे, वहां शनि की मूर्ति नहीं है, शनिदेव की शिला के रूप में पूजा होती है। तो जहां पे शिला के रूप में शनि हो वहीं पर शनि की पूजा करनी चाहिए। और अगर आपको ऐसी कोई शिला वाला मंदिर नहीं मिल रहा है तो आप शमी के पौधे की या पीपल के वृक्ष की आराधना कर सकते हैं। शनिदेव के सामने दीपक जलाना सबसे ज्यादा अच्छा होता है। शनि है अंधकार के प्रतीक, डार्कनेस के मालिक, और जब आप उन्हें दीपक जलाते हैं तो वो प्रकाश उनके जीवन में आता है और वो प्रकाश आपके जीवन में भी आता है। जो आप देते हैं ना, वही कई गुना मात्रा में आपको प्राप्त होता है। आप जीवन में दुख पा रहे हैं तो यकीन मानिए ये दुख आपने कभी ना कभी किसी को दिया ही होगा। इसलिए शनिदेव के सामने दीपक जलाना सर्वोत्तम होता है। लेकिन शनि की मूर्ति को जो तेल से नहलाते हैं ना, तेल बर्बाद करते हैं, ये करने की कोई जरूरत नहीं है। और जो लोग भी शनिदेव की पूजा करना चाहते हैं या करते हैं, उन्हें अपने आचरण को, अपने व्यवहार को ठीक रखना होगा। आप अपने घर में माता-पिता से, सेवक से, सहायक से बुरा बर्ताव करते हैं और आप चाहते हैं कि शनि की कृपा आपको मिले, तो ये आपके लिए संभव नहीं होगा।